एसोजी मुख्याले से बड़ी खबर सामने आ रही है जेएन भरती परिक्षा पेपर लीग मामले को लेकर एसोजी का बड़ा एक्षन सामने आया दोसा और जैपूर में एसोजी की सर्च ओप्रेशन लगाता जारी है आरोपी भी पकड़े गए है आरोपीयों को नाम हर्शवर्दन मीना, राजेंद रियादव समेथ अन्या आरोपीयों के ठिकानों और उस्तदारों के अड़ों पर कारवाई हुई है जैपूर के करधनी वेशाली नगर छूट पड़ा और चित्रकूर्ट अलाके में इस कारवाई को अंजाम दिया गया तो ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं तो आरोपीयों के ठिकानों और उस्तदारों के घर पे एक कारवाई हुई जैएन भरती परिक्षा पेपर लीग का ये पूरा मामला बताया जा रहा है दोसा और जैपूर में एसोजी का सर्च ऑपरेशन जारी है और अब लगातार पूश्ताज भी की जा रहे है दोसा से बड़ी खबर आ रही है दोसा में एसोजी की बड़ी कारवाई हुई दोसा के आने चिकिस मोधी के तिवारी के सामने एक आश्रम में एसोजी की छा पेमार कारवाई हुई एसो जी एसपी नुरेंद्र मीना के नेक्वित में ये कारवाई हुई पेपर लीग के मामले में पटवारी हर्श वर्दन की मिली थी जानकारी एसो जी को जाच के दौरार कई दस्तावेज मिले और उसी के आधार पर गिरफ्तारी हुई अब लगातार इस पूरे मामले की गहनता से जाच की जानी है ये बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं एक परकरण में अर्श वर्दन नाम का एक पटवारी है उसको अरेस्ट किया था इसो जी ने उससे पूस्ताज के आधार पर कुछ इंपूट मिले हैं उस आधार पर पेपर लीक और डमी के इंडेट बगरा के वारे में तबतीस की जा रही है और उससे जो इंपूट मिला था उस आधार पर कुछ हिस्तानों की सर्च की जा रही है कोट से सर्च वारंट लेके उच अधिकारियों के जो निर्देश थे उसके अनुसार कारवाई कर रहे है और आगे जो तकतीस में आएगा वो सामने आएगा वे यहाज पर किस तरह के कारवी के जड़ है इस जगी जए रहता था रहता है इस जगे रहके वो कुछ अटिवीद्या संच्छालिक कर रहा था उस से पुजता आदर पया स्रुच है तरो कुछ मिलाई PRES अधो झान कुछ इसके बिजली के बल मिले तो वह बिल इसी प्रोप एचूूँज बव filsपता टारी जऑ सब्सीराएंट